सो फ्रेंड्स, यदि आप भी विंडोज़ इंस्टॉल नहीं कर पा रहे हैं, आपके सामने कुछ इस तरीके की स्क्रीन आ रही है जब आप विंडोज़ इंस्टॉल कर रहे हैं, कोई भी ड्राइव शो नहीं हो रही है, आपको एक मैसेज यहाँ पे शो हो रहा है कि we could not find any drives, to get a storage driver click load driver. इस केस में आप क्या कर सकते हो, इस वीडियो के अंदर आपको एक ऐसा सॉल्यूशन बताने वाला हूं गाइस, आपकी ये प्रॉब्लम बिल्कुल सॉल्व हो जाएगी। यहाँ पर मैं क्या करने वाला हूं, पूरा का पूरा स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस समझाऊंगा आपको। अभी आप मेरी स्क्रीन पे देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरी कोई भी ड्राइव शो नहीं हो रही है। यदि कोई भी ड्राइव शो होती तो मैं इजीली विंडोज़ को इंस्टॉल कर पाता। तो गाइज ये एरर मैसेज आता क्यों है, सबसे पहले आपको एक ब्रीफ बता देता हूँ। नॉर्मली क्या होता है कि जब एचपी के सर्वर के अंदर या फिर कोई एचपी के सिस्टम के अंदर ज़्यादातर ये इशू फेस होता है, तो क्या होता है बेसिकली गाइज, हम जब कोई अपनी ड्राइव इंसर्ट करते हैं या कोई हार्ड डिस्क लगी होती है हमारे सिस्टम के अंदर, हम जब विंडोज़ इंस्टॉल करते हैं तो कुछ ड्राइवर्स होते हैं जो हमको अपने एचपी के ड्राइवर्स में लिंक करने पड़ते हैं विंडोज़ को इंस्टॉल करते टाइम पे। तो आप यदि एचपी का कोई सिस्टम यूज़ कर रहे हैं, एचपी का कोई सर्वर यूज़ कर रहे हैं या कोई अदर सिस्टम यूज़ कर रहे हैं, कोई अदर कंपनी का सिस्टम यूज़ कर रहे हैं और आपको कुछ इस तरीके का मैसेज आ रहा है, तो यहाँ पर मैं आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसेस समझाने वाला हूँ। तो गाइज यहाँ पर मैं एक एग्जांपल लेके चल रहा हूँ। यहाँ पर मेरे पास भी एक ये वाला इशू फेस हुआ था। एचपी का एक सर्वर है मेरे पास एम एल थर्टी और उसके अंदर मैं विंडोज़ को इंस्टॉल कर रहा था और मुझको यहाँ पे इशू का फेस करना पड़ा। गाइस इस केस में आपको सबसे पहले क्या करना होगा, आपको अपनी पेन ड्राइव के अंदर विंडोज़, जो भी आप विंडोज़ इंस्टॉल कर रहे हैं, विंडोज़ सर्वर इंस्टॉल कर रहे हैं, विंडोज़ 10 इंस्टॉल कर रहे हैं, आपको बूटेबल पेन ड्राइव बना लेनी है, ठीक है। उसके बाद आपको क्या स्टेप फॉलो करनी है आपको यहाँ पर दिखने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं एग्जांपल लेने वाला हूँ विंडोज़ सर्वर का। तो यहाँ पर विंडोज़ सर्वर के अंदर मैं यहाँ पर सिस्टम यूटिलिटीज़ के अंदर गया। आप यदि विंडोज़ 10 इंस्टॉल कर रहे हो, कोई अदर सिस्टम यूज़ कर रहे हो, ऑपरेटिंग सिस्टम विंडोज़ आपका 10 है, कोई अदर आपका कंप्यूटर है, तो आप सिंपल उसके बायो सेटिंग में जा, जाना और वहाँ पर आप अपने जो भी आपका बेसिकली एडवांस सेटिंग के अंदर जाके यहाँ पर जैसे मैंने जेनरिक जो यूएसबी है बूट डिवाइस मैंने सेट कर दी है प्रायोरिटी, तो मैं अपनी पेन ड्राइव से बूट कराऊंगा विंडोज़ को। आप एडवांस ऑप्शन के अंदर विंडोज़ अपना जो भी आपकी पेन ड्राइव है उसको सेलेक्ट करके आप यहाँ पर बूट करा सकते हो अपनी पेन ड्राइव को। तो सिंपली आपको पेन ड्राइव को बूट कराना है। जब बूट कराएंगे तो यहाँ पर विंडोज़ इंस्टॉलेशन स्टार्ट हो जाएगी और लास्ट में आपको इस तरीके का एक एरर मैसेज आएगा। तो आपको क्या करना होगा, स्टेप बाय स्टेप आपको इस वीडियो के अंदर मिलने वाला है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरा जो एचपी का सर्वर है वो लोड हो रहा है और विंडोज़ यहाँ पर लोड होके मेरे को यूआई यहाँ पर दिख गया है, ठीक है। मैंने नेक्स्ट किया, इंस्टॉल नाउ वाले बटन पे क्लिक किया। सिंपली आप भी अपने सिस्टम के अंदर कुछ इस तरीके से करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर ये स्टार्टअप स्टार्टिंग लिखा हुआ आ रहा है। अब यहाँ पर जब मैंने आपको स्टार्टिंग में जो एरर मैसेज दिखाई थी, जो वो इस तरीके से आपको यहाँ पे शो होने वाली है। तो यहाँ पर देखिए मैंने अपना Windows server 2016 standard desktop एडिशन सेलेक्ट कर लिया है, आई एक्सेप्ट टर्म्स पे क्लिक करके नेक्स्ट कर दिया है और यहाँ पर मैंने कस्टमाइज वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दिया है। अब देखिए यहाँ पर कोई भी ड्राइव शो नहीं हो रही है। इस केस में मैं क्या करूँगा, आपको सबसे पहले ये जो मैंने कीवर्ड डाला हुआ है आपको गूगल पे जाके सर्च करना है। वैसे तो मैंने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर सॉफ्टवेयर का लिंक दे दिया है, आपको यहाँ पर इस तरीके से डालना है गूगल पे और आपको कुछ ड्राइवर आइडेंटिफायर जो एक वेबसाइट है यहाँ पर आपको इसका सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना है, मतलब अपने पास डाउनलोड करना है सबसे पहले। उसके बाद कौन सी स्टेप फॉलो करनी होगी वो आपको पता चल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने काफ़ी सारे सॉफ्टवेयर आपको मिल जाएंगे, तो आपको जो नेम से मैंने सर्च किया है उस नेम की डॉट ई एक्स सी फाइल को डाउनलोड कर लेना है अपने सिस्टम के अंदर, ठीक है। यहाँ पर मैंने डाउनलोड करके रखा हुआ है अपने सिस्टम के अंदर, आप इस वेबसाइट से भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन के अंदर भी मैंने लिंक दी है, डायरेक्ट आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। उसको डाउनलोड करने के बाद आपको क्या करना होगा, तो यहाँ पर मैंने इसको डाउनलोड कर लिया है अपने सिस्टम के अंदर। अब आपको अपनी पेन ड्राइव के अंदर पेस्ट कर देना है उसको, ठीक है। कोई भी अदर सिस्टम पे लगाना उसको पेन ड्राइव के अंदर पेस्ट करके राइट क्लिक करना है उस सॉफ्टवेयर पे और आपको यहाँ पर एक्सट्रैक्ट कर लेना है, इंस्टॉल नहीं करना, एक्सट्रैक्ट कर लेना है। जैसे ही आप एक्सट्रैक्ट करेंगे तो कुछ काफ़ी सारी फाइल आपकी पेन ड्राइव के अंदर आ जाएगी, ठीक है। आपकी पेन ड्राइव में ऑलरेडी एक विंडोज़ बूटेबल बनी हुई है और ये वाला भी आपके पास फाइल्स आ जाएंगी। अब आपको ब्राउज वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और अपनी पेन ड्राइव को सेलेक्ट करना है और उस पर्टिकुलर फोल्डर को सेलेक्ट करना है जहां पर आपने इसको एक्सट्रैक्ट करके डाला था। तो यहाँ पर मैंने न्यू फोल्डर के नाम से फोल्डर बनाया है। न्यू फोल्डर मैंने यहाँ पे क्लिक किया, जैसे ही मैं यहाँ पे क्लिक करके ओके करूँगा, देखिए आपको यहाँ पे दिख गए होंगे काफ़ी सारे फोल्डर्स हैं जो कि मेरी पेन ड्राइव के अंदर ऑलरेडी बूटिंग जो मेरे विंडोज़ सिक्सटीन की बूट बनाई थी उसके काफ़ी सारे फोल्डर्स हैं। एक न्यू फोल्डर आपको दिख रहा होगा जिसके अंदर मैंने अपनी इस सॉफ्टवेयर को एक्सट्रैक्ट करके डाला है। तो यहाँ पे मैंने न्यू वाले फोल्डर को क्लिक किया। क्लिक करने के बाद जैसे ही मैं ओके करूँगा आप देख सकते हैं कि यहाँ पे डायनामिक स्मार्ट एरे के नाम से कुछ फाइल आ गई है। मुझको सिंपली इसको नेक्स्ट करना है फर्स्ट वाली फाइल पे क्लिक करके। तो यहाँ पर ये क्या होगा, ड्राइवर अपने लोड हो जाएंगे, जो स्मार्ट स्टोरेज एरे के जो भी ड्राइवर्स होते हैं वो यहाँ पे लोड हो जाएंगे। यही केस यदि आपकी विंडोज़ 10 में आ रहा है या कोई अदर विंडो में आ रहा है तो आपको सिमिलर यही प्रोसेस को फॉलो करना है, ठीक है। और आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरी ड्राइवर ड्राइव जो है शो होने लग गई है। अब मैं सिंपली क्या कर सकता हूँ, कुछ नहीं, मुझको यहाँ पर जिस तरीके से मैं विंडोज़ नॉर्मली इंस्टॉल करता हूँ इस तरीके से मैं अपनी विंडोज़ को अब इंस्टॉल कर सकता हूँ, कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो सिंपली मैंने अपना वॉल्यूम को क्रिएट किया। क्रिएट करने के बाद सिंपली जैसे ही नेक्स्ट करूँगा मेरी विंडोज़ इंस्टॉलेशन स्टार्ट हो जाएगी और मैं पूरे लास्ट तक अपनी विंडोज़ को प्रॉपर तरीके से इंस्टॉल कर पाऊंगा, कोई भी एरर मैसेज नहीं आएगा। और गाइस यदि इस वीडियो से आपको हेल्प नहीं मिलती है, आपका इशू सॉल्व नहीं होता है, तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देना, मैं आपको पर्सनली गाइड कर दूंगा कि कैसे आप इस इशू को अलग मेथड से सॉल्व कर सकते हो। आई होप गाइज ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी। यदि वीडियो हेल्पफुल है तो वीडियो के लाइक कर देना, चैनल पे नहीं हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय, thank you so much, जय हिंद।